Hello friends, तो फाइनली हम जो अपने B Pharmacy 1st semester के लेक्चर वीडियोस को स्टार्ट करेंगे। अब इस यूनिट को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ी बहुत ज्ञान की बातें समझ लो। तो देखो, पहला क्या है कि आपको क्या करना है, जैसे आप लोग अभी अभी न्यू हो तो हम क्या करेंगे, जैसे आपको लेक्चर पढ़ाते जाएंगे ना तो बीच बीच में कुछ गाइड भी करते रहेंगे कि किस तरह आपको पढ़ना है और कौन से टॉपिक पर ज़्यादा फोकस मारना है जो आपके एग्जाम पर्पज के लिए आपके काम आने वाला है। क्योंकि मेन मोटिव देखो, ज्ञान व्यान नॉलेज सब एक तरफ है, लेकिन लास्ट और मेन टॉपिक यही होता है कि आपको एग्जाम में पास होना है, सप्ली नहीं आनी चाहिए। तो उसके लिए आपको ये पता होना चाहिए कि एग्जाम में कौन सा टॉपिक ज़्यादा आ सकता है, किस टॉपिक में कितना लिखना है, कैसे लिखना है। तो ये सारी बातें भी हम क्या करेंगे आपको यहाँ पे मतलब पढ़ाते टाइम बताते जाएंगे। तो इसलिए क्या करना है, आपको वीडियो को अच्छे से और पूरा फोकस से देखना है और हो सके तो रफ नोट्स आप अपने बनाते रहिए। बाकी आप लोगों को कैसे पढ़ाई करनी है, कैसे पास होना है pharmacy में, तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखी है, वो आप देख सकते हो। बाकी फ़र्स्ट सेमेस्टर के जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑलरेडी बने हुए हैं, उनको आप चेकआउट कर सकते हो, क्योंकि अभी एग्जाम टाइम है, काफ़ी कम हो सकता है, तो वही सब है। बाकी हम आज जो पहला सब्जेक्ट अपना स्टार्ट कर रहे हैं वो हमारा होने वाला है फार्मास्यूटिक। अब इसके पीछे रीज़न है, एक तो इंटरेस्ट भी आपको आ जाएगा, दूसरा यही मतलब एक मेन ऐसा सब्जेक्ट है जो हमारा pharmacy से रिलेटेड है, यानी कि pharmacy के अंदर हमारा मेन काम क्या होता है, दवाइयाँ वगैरह बनाने वाला, और इस pharmaceutics के अंदर हम वही वाला काम करने वाले हैं। तो इससे थोड़ा बहुत आपको इंटरेस्ट आएगा। और ये भी देखा गया है कई बार कि इसमें सप्ली वगैरह भी आ जाती हैं, डरा नहीं रहा हूँ, जस्ट बाई चांस। तो इसको क्या करूंगा मैं यहाँ Cover करूंगा। तो आज की इस वीडियो में हम क्या करेंगे, इसकी यूनिट फर्स्ट को स्टार्ट करने वाले हैं। अब यहाँ पर मैं क्या करूंगा, इस यूनिट फर्स्ट में अगर आप सिलेबस को देखोगे तो टोटल हमारे जो है चार चैप्टर आपको दिख रहे होंगे, जिसमें पहला हमारा आता है historical background and development of profession of pharmacy, second हमारा आता है डोजेस फॉर्म, थर्ड हमारा आता है इसमें प्रिस्क्रिप्शन एंड फोर्थ हमारा आता है पोजोलॉजी। तो हम यूनिट फर्स्ट को क्या करेंगे, अपने चैप्टर वाइज Cover करेंगे, क्योंकि ये यूनिट फर्स्ट हमारी है ना, इसमें से बहुत ज़्यादा हमारा जो है क्वेश्चन वगैरह फंसते हैं, बहुत ज़्यादा, लगभग जो है अगर देखा जाए इंपॉर्टेंट यूनिट है और लगभग 20 से 25 नंबर का आपका इसी अंदर से आता है। या मैं और बोलूँ तो मतलब 30 मार्क्स, अगर आप ऑप्शन वगैरह और मिला दोगे, 2 मार्क्स के मिला दोगे तो लगभग 30 मार्क्स का आप समझ सकते हो कि इस पहली यूनिट से आ जाता है और दूसरी भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इनको हम जो है चैप्टर वाइज Cover करेंगे और बाकी को हम क्या करेंगे, जो अगर टाइम कम बचता है तो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम बना रहे हैं, जब बने हुए हैं, उनको सॉल्व करा देंगे, तो जिससे आपका जल्दी सिलेबस Cover हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में सिंपली हम क्या करेंगे, अपने चैप्टर वन को कंप्लीट Cover करेंगे, then हम धीरे धीरे इन सबको Cover करेंगे। तो हम क्या करेंगे, चैप्टर वन एक वीडियो, चैप्टर टू एक वीडियो, यानी कि सेपरेट वीडियो में Cover करेंगे। तो हो सकता है कि आपको ये वीडियो लेंदी लग सकती है, क्योंकि आप अभी फ़र्स्ट सेमेस्टर में हो तो इतनी ज़्यादा लेंदी वीडियो देखने की आदत नहीं है। तो मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पर Chapters बना दूंगा, यानी कि टाइम स्टैम्प दे दूंगा, तो आप उनके अकॉर्डिंग इसमें जो भी पार्ट हो उनको आप देख सकते हो। तो अगर हम अपने चैप्टर वन के यहाँ सिलेबस को देखें तो यहाँ पर हमारा क्या देखा है, historical background development and historical background and development of profession of pharmacy. अब अगर मैं एग्जाम पर्पज के लिए आपको बताऊं कि इसमें से क्वेश्चन कौन सा बनता है, तो सिंपल यहां पर हमारा क्वेश्चन कई बार देखा गया कि यहां पर सीधे क्वेश्चन आ जाता है कि write a note on development of profession of pharmacy in India, यानी कि इंडिया के अंदर हमारी जो pharmacy का प्रोफेशन है वो किस तरह से डेवलप हुआ उसके बारे में आपको सारा कुछ लिखना पड़ेगा। तो इसके ऊपर मैंने यहाँ लिख रखा है। बाकी हमारा कई बार एक आध बार जो है pharmacopoeia के pharmacopoeia के ऊपर क्वेश्चन आ जाता है, तो वो आप लिख सकते हो। और एक और इसमें सबसे छुपा रुस्तम बोल सकते हो, सीक्रेट वाला क्वेश्चन है, जो कई लोग जो है उसको मतलब ध्यान ही नहीं देते, लेकिन ये एग्जाम में आया हुआ है, हमारे टाइम पर भी आया था, जिसका नाम क्या है, pharmacy as a career. तो ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, अगर आप इसको बनाकर भी लिखकर आ सकते हो। तो ये मेन हमारे तीन क्वेश्चन इसके अंदर से फंस सकते हैं, इसको हम यहाँ समझते हैं। और ये कोई भी टेन मार्क्स वाला नहीं है, सब हमारे लगभग क्या है सेवन या फाइव मार्क्स के अंदर आते हैं, एक आध बनता भी है तो मिलाकर पूछ लेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम जो है डायरेक्टली इस वाले चैप्टर को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं अपने pharmacy की डेफिनेशन, लेकिन उससे पहले हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल carewell pharma में। चलिए, तो अगर हम इस pharmacy वर्ड को यहाँ पर देखें तो जो हमारा pharmacy वर्ड है वो हमारा ड्राइव किया हुआ है, ग्रीक वर्ड होता है हमारा फार्मेकॉन, यानी कि यहाँ पर फार्मेकॉन कुछ मिलता जुलता हमारा pharmacy से, तो जो फार्मेकॉन वर्ड था उसी से हमारा जो है pharmacy वर्ड बना हुआ है। तो अगर हम यहाँ पर इस वर्ड यानी कि फार्मेकॉन का मतलब देखें, देखो जो हमारा pharmacy वो इसी फार्मेकॉन वर्ड से आया हुआ है। तो फार्मेकॉन का मतलब क्या होता है, ड्रग्स होता है मतलब, यानी कि अगर हम सिंपल बोले तो इस पूरी pharmacy के अंदर हम क्या करने वाले हैं, इन्हीं ड्रग्स के बारे में स्टडी करने वाले हैं। तो अगर आप चाहो तो सिंपल खुद से बनाकर भी डेफिनेशन लिख सकते हो, लेकिन यहाँ पर आप क्या सिंपल लिख सकते हो कि the word pharmacy is comes from a Greek word. एक ग्रीक वर्ड हमारा था फार्मेकॉन, जिसका मतलब होता है ड्रग्स या फिर मेडिसिन, उससे ये वर्ड हमारा ड्राइव किया हुआ है। अब इसको अगर हम डिफाइन करें इस तरह तो बोल सकते हैं, so it is the art and science of preparing and dispensing drug. यानी कि जो हमारी pharmacy है इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, हमारी मेन चीज़ है ड्रग्स, तो हम क्या कर रहे हैं, ड्रग्स को कैसे प्रिपेयर करना है उसी के बारे में हम पढ़ाई करते हैं, उसी के साइंस के बारे में हम जानते हैं। और उसके बाद जो हमने ड्रग बना लिया तो उसको हम डिस्पेंस कैसे करेंगे, सोल्ड कैसे करेंगे, उसके बारे में पढ़ते हैं। यानी कि अगर हम सिंपल और सिंपल बोलें तो बोल सकते हैं कि pharmacy is all about the information of drug, यानी कि कोई भी जो हमारा ड्रग है उसके बारे में जो टोटल हम पढ़ाई कर रहे हैं वही हमारी क्या कहलाती है, pharmacy कहलाती है। तो अगर आप कोई भी डेफिनेशन इस तरह की बनाकर लिख कर आओगे तो वो हमारी गलत नहीं होगी, तो इस तरह आप लिखकर आ सकते हो। बाकी क्या है, so it is the art and science of preparing and dispensing drug, यानी कि ये हमारी एक आर्ट है या फिर एक साइंस है जिसमें हम क्या कर रहे हैं, अपने ड्रग्स को प्रिपेयर कर रहे हैं। और डिस्पेंस मतलब जो आप बांट देते हो, यानी कि ड्रग्स आपने बनाया उसके बाद आप मार्केट कर रहे हो, यानी कि पेशेंट लोगों के पास उस ड्रग को पहुंचा रहे हो तो वो हमारा डिस्पेंस हो जाता है। तो ये काम हम इस pharmacy के अंदर करते हैं, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, ये pharmacy बोलते हैं। बाकी इसकी एक डेफिनेशन और यहाँ बन के आती है, क्या है कि pharmacy is a health care profession which deal with study of drugs, their main purpose is to ensure the safety and efficacy of pharmaceutical drug. यानी कि सिंपल बोले जाए तो pharmacy एक हमारा हेल्थ केयर प्रोफेशन है जो हमारी हेल्थ की केयर वगैरह करता है, और जिसके जिसका मेन एम क्या है, डील किसके साथ करता है, स्टडी ऑफ ड्रग, ड्रग्स के बारे में स्टडी करते हैं। और इनका मेन एम क्या है, मेन पर्पज क्या है कि ये हमारा जो ड्रग्स है या जो फार्मास्यूटिकल्स हमारे ड्रग भी बोलते हैं, उनकी सेफ्टी और एफिकेसी को ये मेंटेन करते हैं, यानी कि वो ड्रग हमारा सेफ हो और उनकी इफेक्टिवनेस हो, वो हम हमारी बॉडी में जाके हमको क्या करें, ठीक करें। तो इनके बारे में हम स्टडी करते हैं। तो ये हमारी डेफिनेशन आप अच्छे से याद कर सकते हो। तो डेफिनेशन आप समझ गए, अगर आती है आप एग्जाम में लिख सकते हो। अब एक डेफिनेशन और इसके अंदर बनती है, वो आती है कि डिफाइन pharmaceutics, यानी कि आपको pharmaceutics को डिफाइन करना है। तो यहाँ पर मैंने इसलिए नहीं लिखी क्योंकि अब ये आपको जो कमेंट्स में लिख के हैं, यानी कि कमेंट्स में आपको लिख के बतानी what is pharmaceutics या फिर डिफाइन pharmaceutics, और आपको लिखना जरूर है क्योंकि अगर आप एक बार जैसे pharmaceutics की डेफिनेशन है, अगर आप कहीं से भी लिखते हो, सर्च करके भी लिखते हो, अगर आप एक बार कमेंट्स में लिखोगे तो इससे आपको वो चीज़ याद हो जाएगी, मेमोराइज हो जाएगी और आपको याद रहेगा कि आपने वही वहाँ पर कमेंट्स में लिखी है carewell pharma के उस वाली वीडियो के नीचे। तो इससे अगर कभी भी एग्जाम में आ जाती है या कोई पूछता है तो आप उसको बड़े आराम से बता सकते हो। तो यही रीज़न है कि आपको कमेंट्स में अभी जाओ कैसे भी करके और इस फार्मास्यूटिक की डेफिनेशन को लिखो और इस वीडियो को आगे देखो पहले, ठीक है। चलिए तो अब अगर हम सेकंड यहाँ टॉपिक तरह देखें तो हमारा आता है सिंबल ऑफ pharmacy की pharmacy का हमारा एक तरह से सिंबल क्या है। तो अभी आप नए नए तो इस चीज़ों को आप सीख लो। तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का साइन दिख रहा होगा, तो यही हमारा एक्चुअल में क्या है, pharmacy ऑफ मतलब सिंबल ऑफ pharmacy है, pharmacy का सिंबल है। तो इसमें हमारी दो चीज़ें हैं, एक हमारा ये आता है वॉल बोलते हैं और इसको हम क्या बोलते हैं, स्नैक बोलते हैं। तो इस पूरे को हम मिलाकर क्या बोलते हैं, वॉल ऑफ हाइजिया बोलते हैं। अब वॉल ऑफ हाइजिया का मतलब सिंपल देखा जाए तो यहाँ पर जो हमारा स्नैक है, स्नैक सिंपल है ना, ये जो आपको दिख रहा होगा ये हमारा रिप्रेजेंट करता है यहाँ पर एस्क्यूलेपियस को। तो ये हमारे क्या है, गॉड ऑफ मेडिसिन है, यानी कि दवाइयों के देवता इनको बोला जाता है। तो इन्हीं के नाम पर ये स्नैक हमारे यहाँ पर लगा हुआ है जिसको हम यहाँ बोलते हैं। और इनकी बेटी है एक हमारी यहाँ पर जो हाइजिया को रिप्रेजेंट करती है और ये एक तरह से इनकी हेल्पर थी, यानी कि इनको हेल्प करती थी पूरे के पूरे काम में। तो इनका नाम हाइजिया था, तो इसी के नाम पर हम इसको बॉल ऑफ हाइजिया बोलते हैं। तो हाइजिया हमारा बॉल को रिप्रेजेंट करता है एक तरह से। तो ये दोनों चीज़ आप समझ गए होंगे। अब अगर सिंपल दोनों का मतलब देखें यहाँ पर कि इस सिंबल का एक्चुअल में मतलब क्या निकल के आता है, तो जो हमारी बॉल है वो हमारी पोशन, यानी कि पोशन को हम बोलते हैं औषधि या फिर मेडिसिन, यानी कि जो हमारी दवाइयों को मतलब शो करती है कि भाई अगर कहीं बॉल पोशन लिखा है मतलब ये हमारी दवाइयों के बारे में बात हो रही है। और जो हमारा स्नैक है ये हमारी हीलिंग को रिप्रेजेंट करता है। तो यानी कि बॉल ऑफ हाइजिया, यानी कि ये स्नैक इनसे मतलब ये निकल के आता है कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि भाई हम क्या कर रहे हैं, दवाइयों के द्वारा अपने आप को ठीक कर रहे हैं, हील कर रहे हैं। तो इसलिए इसको सिंबल ऑफ pharmacy बोला जाता है, जो आप यहाँ पर लिख सकते हो। नाम आप याद रखना एस्क्यूलेपियस, और दूसरे हमारे हाइजिया थे, ये फादर थे यानी कि गॉड ऑफ मेडिसिन देवता, और इनकी बेटी थी हाइजिया जो हमारी इसमें है। तो अगर कभी आ जाता है एक दो नंबर में क्या नाम होता है तो आप इसको बड़े आराम से लिख के आ सकते हो। चलिए तो अब हमारा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक निकल के आता है जिसका नाम क्या है, history of profession of pharmacy in India. तो यहाँ पर जो history of profession of pharmacy in India है वो हमारे दो तीन रिलेटेड है, यानी कि एक हमारी pharmacy education से रिलेटेड है, एक हमारी इंडस्ट्री से, एक हमारी ऑर्गेनाइजेशन से। तो हमको क्या करना है, इतना ज़्यादा मतलब भटकना नहीं है, क्योंकि एग्जाम में अगर कभी आती है तो फाइव या सेवन मार्क्स में आती है। और अगर बहुत लोगों को इंटरेस्ट नहीं है, भाई होता है कि भाई हिस्ट्री समझ ही नहीं आती, इंटरेस्ट नहीं है, तो आप चाहो तो उनको छोड़ के आ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ऑप्शन भी आते हैं, आप अगले किसी क्वेश्चन पर बहुत ज़्यादा फोकस मार लेना, ठीक है। तो इन क्वेश्चन को आप चाहो छोड़ सकते हो, बाकी चलो समझ लो, बहुत ज़्यादा मतलब टफ भी नहीं है, सिंपल मैं आपको यहाँ पे बता रखा है। तो अगर हम history of profession of pharmacy की बात करें तो हम पहले सबसे पहले से ही चलते हैं, यानी कि स्टार्टिंग ही कैसे हुई थी। तो सन यानी कि बीसी 226, बहुत ज़्यादा पुराना टाइम होगा, जब ग्रेट अशोका के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, बहुत अशोक चक्र के बारे में भी आपने सुना होगा, जो हमारे सिक्के वगैरह पे यहाँ पे लगे हुए आते हैं। तो ये उस जमाने की बात है जब हमारा जो हॉस्पिटल का कंसेप्ट है वो वहाँ पे सामने आया था। अब थोड़ा सा अगर आप कहानी के रूप में याद रखोगे ना तो आपको हिस्ट्री याद करने में आसानी होगी, अगर पॉइंट वाइज रखोगे तो ये याद नहीं रहने वाला है। तो उस टाइम पर क्या होता था कि आपको बता भाई युद्ध वगैरह चलते रहते थे, बहुत ज़्यादा लोग किसी को काट रहे हैं, तलवारों से सीधे होते थे, तो भाई जो घायल हो जाते थे उनको मरने के लिए तो छोड़ते नहीं थे, तो उस टाइम पर उनको ठीक वगैरह करते थे, तो वो औषधि वगैरह का यूज़ करते थे। तो उसी टाइम से हमारे ये हॉस्पिटल वगैरह की चीज़ की एक भाई औषधालय बोलते थे हिंदी में, तो वहाँ पर जाते थे लोग, उनको ठीक वगैरह करते थे। और ये कंसेप्ट उस टाइम से हमारा जनरेट हुआ था ग्रेट अशोका के टाइम से। हम इंडिया की बात कर रहे हैं, फॉरेन की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो उस टाइम से ये हमारा शुरुआत हुआ था। अब उस टाइम हमारा ट्रीटमेंट कैसे होता था, तो जो हमारी लीव्स होती थी, पत्तियां होती थी, या कोल्ड वाटर ठंडे पानी का यूज़ करते थे, या एनिमल के एक्सट्रैक्ट वगैरह, इन चीज़ों का हम यूज़ करते थे उनको ठीक करने के लिए, ट्रीटमेंट देने के लिए। अब आप लोगों को पता होगा बहुत लोग जो है जनरल जड़ी बूटियाँ ढूंढने के लिए वहाँ पे जाते थे, जंगलों वगैरह में जाते थे, तो वहीं से ये चीज़ें उठाई जाती थी। तो आप दो पॉइंट समझ गए कि हमारे ग्रेट अशोका के टाइम से हमारा हॉस्पिटल का कंसेप्ट आया था, सन हमारी मतलब बीसी दो सौ छब्बीस की बात है, और उस टाइम पर हमारा क्या है लीव्स, कोल्ड वाटर और इन चीज़ों का यूज़ करते थे। अब ये टाइम हमारा था कौन सा, तो ये हमारा टाइम था चरक का। अब चरक बहुत लोगों को नहीं पता होगा, तो आपने आयुर्वेदिक सिस्टम के बारे में बहुत सुना होगा। तो आयुर्वेदिक सिस्टम हमारा वर्ल्ड का सबसे ओल्डेस्ट सिस्टम है। हम केवल इंडिया का नहीं बोल सकते, वर्ल्ड का बोल सकते हैं, क्योंकि इंडिया से ही ये चीज़ें बाहर गई थी। कैसे गई थी यहाँ पे समझो। तो India has one of the world oldest medical system that is Ayurveda, यानी कि आयुर्वेदिक सिस्टम हमारा इंडिया का था, जो एक तरह से वर्ल्ड का बहुत ज़्यादा पुराना सिस्टम था। और आयुर्वेदा के जो फादर थे वो हमारे कौन थे, चरक थे, जिनको हम फादर ऑफ आयुर्वेदा बोलते हैं। उन्होंने चरक संहिता ही भी लिखी थी, जिसके अंदर लगभग 340 प्लांट से कैसे दवाई बनाई जाती है वो थी, और 200 एनिमल से कैसे दवाई बनाई जाती है वो चीज़ ये इन्होंने वहाँ पे लिखी थी। तो उस टाइम की बात थी, उस टाइम पर क्या होता था कि जो भी मतलब चरक कैसे क्या यूज़ कर रहे थे उन्हीं चीज़ों को फॉलो किया जाता था। तो अगर आप पहला एजुकेशन या फार्मा समझ सकते हो तो वो चरक के ज़माने यानी कि आयुर्वेदिक सिस्टम का था, जिसका टाइम लगभग कितना था, हज़ार एडी के करीब था, यानी कि हज़ार ईस्वी के करीब ये बात थी हमारी। तो यहाँ पर आप दो तीन बात ये समझे कि ग्रेट अशोका के टाइम से ही हमारी शुरुआत हुई, बीसी 226 के बात है, और वो हमारा एक तरह से चरक का टाइम था, यानी कि जिन, जिन्होंने आयुर्वेद के फादर कहा जाता है और आयुर्वेदिक सिस्टम की शुरुआत हुई थी, जो हमारा वर्ल्ड का ओल्डेस्ट सिस्टम है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो रहा था कि लगभग हमारे जो लीव्स, कोल्ड वाटर, इन चीज़ों से हमारे ये मतलब निकाली जाती थी, और उसी टाइम पर जो हमारे चरक थे उन्होंने चरक संहिता नाम की एक किताब भी लिखी थी, जिसके अंदर उन्होंने ये सारी चीज़ों के बारे में लिखा था। और उस टाइम पर किताब मतलब ये नहीं कि नोटबुक वगैरह है, जो पत्तियाँ वगैरह होती थी, प्रीति लिपि बोलते थे, क्या बोलते थे, उन्हीं पर सारा कुछ टाइप करते थे। तो चार पांच बातें आपको पता चल गई। वैसे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन हमको इतना ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाना, तो कुछ कुछ मैंने बातें यहाँ पे ये लिख दी हैं। अब या क्या हुआ कि ये सब हमारा चल रहा था, इंडिया बहुत अच्छे से सारा कुछ चल रहा था। लगभग पंद्रह सौ सेंचुरी के करीब क्या हुआ था कि इंडिया के जो ड्रग्स और हब्स थे उन्होंने यूरोप को इन्फ्लुएंस किया, यानी कि यूरोप ने इंडिया से सीखा, और उसके बाद यूरोप ने जाके अपने यहाँ ये चीज़ें छापी और इंडिया के हब्स वगैरह के बारे में बात की। आप लोगों को अगर याद हो, आपने चेन्नई वर्सेस चाइना मूवी देखी होगी साउथ की, इसमें बोधि धर्मन के बारे में बात की गई है, तो वो भी हमारे इंडिया से चाइना गए थे। तो इस तरह देखा जाए तो इंडिया ही हमारी सोने की चिड़िया और सारा कुछ इंडिया के अंदर था, इंडिया से ही ये चीज़ हमारी क्या इधर उधर ट्रांसफर हो के गई है। तो ये हमारा था लगभग इंडियन ड्रग क्या क्या कैसे हुआ था, ये आप थोड़ा बहुत समझ गए होंगे। इसके बाद अगर कुछ और बात करें तो सन सोलह सौ चौंसठ में हमारा पहला जनरल हॉस्पिटल चेन्नई के अंदर खोला गया था, तो सोलह सौ के करीब ये हमारा खुल गया था, ठीक है। बाकी और भी बात आती है, शॉर्ट में हम यहाँ पर समझ रहे हैं। तो अब हमको क्या समझना है, जो मेन अगर हमारा क्वेश्चन भी कभी कभी आ जाता है वो pharmacy education से रिलेटेड है कि इंडिया में जो हमारी history of profession of pharmacy है, pharmacy education से रिलेटेड क्या क्या है, ठीक है, ये हमको जहाँ पे चीज़ें समझनी है। तो अब आपको जो है सन वगैरह जो उन्नीस सौ कितने में क्या है वो चीज़ अभी आपको याद रखने की जरूरत है, तो मैं कहूँगा आप थोड़ा बहुत इनको नोट कर सकते हो। एक आध क्या कर सकते हो आप, जैसे आपकी वॉल वगैरह होती है आस पड़ोस में, वहाँ आप चिपका लो और उनसे आप एक आध चीज़ रिवीजन करोगे वो करोगे। बाकी इनमें सारा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, जो जो पॉइंट इंपॉर्टेंट हो गए वो मैं आपको अलग से बता दूंगा। तो पहला पॉइंट इंपॉर्टेंट मैंने यहाँ बताया कि जो चरक थे वो हमारे फादर ऑफ आयुर्वेदा हैं और उन्होंने चरक संहिता नाम की किताब लिखी, तो ये कभी हमारा एक दो नंबर में आ जाता है।
तो अब अगर हम pharmacy education से रिलेटेड समझे तो पहले बार क्या हुआ था, जैसे हमारे में ये देसी चल रहा था, गुरुकुल चल रहे थे, गुरु लोग शिक्षा वगैरह दे रहे थे, तो इन सबसे हटके हमारी जो इंडिया में एजुकेशन वो कहाँ से बदली, जब हमारे इंडिया में एलोपैथिक सिस्टम की क्या हुई थी, आगमन हुआ, यानी कि एलोपैथिक सिस्टम आया। तो ये हमारा उन्नीस नाइनटीन सेंचुरी में आया था। नाइनटीन सेंचुरी के अंदर हमारे जो एलोपैथिक या वेस्टर्न सिस्टम जो हमारा मेडिसिन का वो हमारा आया था। किन के द्वारा आया था, जो ब्रिटिश लोग थे उनके द्वारा आया था। वो हमारे में काम वगैरह करने आए थे, ईस्ट इंडिया कंपनी लेकर आए थे। तो इन्हीं सबसे क्या हुआ था, हमारे अंदर एलोपैथिक सिस्टम भी आ गया था। धीरे धीरे आपको बताया उस टाइम दोनों ही चल रहे थे, आयुर्वेदिक भी और एलोपैथिक भी। आज तो एलोपैथिक ने पूरा ही मतलब कब्जा करके रखा है हर तरफ, आयुर्वेदिक नहीं है। रीजन आपको पता है कि एलोपैथिक बेस्ट है, थोड़ा सा बेस्ट तो नहीं लेकिन वही है, शॉर्ट टर्म में काफ़ी बेस्ट है कि आपको जल्दी इफेक्ट दे रहा है, बाद में नुकसान होते रहते हैं। तो ये कुछ बात समझ गए कि एलोपैथिक हमारा नाइनटीन सेंचुरी में ब्रिटिश ट्रेडर्स के द्वारा इंडिया में लाया गया था। उसके बाद जो हमारी 1824 के करीब क्या हुआ था, लंदन pharmacopoeia थी इंडिया की, तब कोई भी pharmacopoeia नहीं थी, उसी को इंडिया में अवेलेबल कराया गया था in the form of Hindustani version, यानी कि थोड़ा बहुत उसमें वो करके हिंदुस्तानी वर्जन करके जो लंदन pharmacopoeia थी उसी को 1824 में यहाँ लाया गया था। फिर कुछ और बात है यहाँ पे जान लो कि 1840 में हमारा गोवा मेडिकल कॉलेज पंजिम गोवा में खोला गया था। अब ये वही है जहाँ पर हमारे सत्संग को सुनने गए थे अजय देवगन साहब, कहाँ पे गए थे, 2 अक्टूबर वाले दिन। तो ये 1814 है। फिर 1843 में हमारा लंदन pharmacopoeia था, था उसको हमें हिंदी और बंगाली में मतलब अवेलेबल कराया गया, यानी कि 1843 में 24 से यहाँ पर लगभग 20-21 साल बाद ये होगा। उसके बाद पहली जो बंगाल pharmacopoeia हम एक तरह से बोल सकते हैं कि इसी को थोड़ा सा ऑप्टिमाइज मॉडिफाई करके 1864 में हमारी बंगाल pharmacopoeia यहाँ पर लाई गई थी। तो ये हमारा 1864 की बात हो रही है। आप चाहो तो ये हिस्ट्री है, इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो, प्री इंडिपेंडेंट और आफ्टर इंडिपेंडेंट, यानी कि आज़ाद होने से पहले की और आज़ाद होने से बाद। तो ये हमारी आज़ाद होने से पहले की बात हो रही है, ठीक है। तो ये समझ गए। उसके बाद यहाँ पर पहली बार क्या हुआ था, 1874 में regular two year course for chemist and druggist, chemist and druggist diploma के लिए एमएमसी में यहाँ पे ओपन किया गया था। उसके बाद थोड़ा सा 1930 की बात करें यहाँ पर, तो अब यहाँ पर क्या है, इंडिया में कुछ भी ग्रोथ वगैरह देखने को कुछ नहीं मिल रहा था। तो इंडिया की जो गवर्नमेंट है उन्होंने क्या किया, एक कमेटी यहाँ पे अप्लाई गई। तो कमेटी के हमारे जो चेयरमैन थे, यानी कि चेयरमैन थे वो थे late colonel R N Chopra. अब अगर आप लोगों को बताओ, ये पॉइंट मैं अभी बता दूं, कर्नल जो आर एन चोपड़ा है वो हमारे फादर ऑफ फार्माकोलॉजी कहा जाता है। तो इसको भी आप अभी से याद कर लेना, कभी याद आता है कि who is the father of pharmacology, doctor R N Chopra, आप यहाँ पे बोल सकते हो, कर्नल आर एन चोपड़ा। तो इनके नेतृत्व में क्या किया गया, गवर्नमेंट इंडिया ने एक कमेटी बनाई गई और उसके बाद इन्होंने भाई पूरा खोजबीन किया, यानी कि एकदम कर्नल थे, आके सब किया और कहाँ कैसा, और उसके बाद हमारे में एवोल्यूशन शुरू हो गए। तो उसके बाद हमारा 1935 में पहली हमारी फार्मास्यूटिकल सोसाइटी ओपन की गई। यानी कि आप थोड़ा समझ रहे हो कि पहले एलोपैथिक सिस्टम आया, उसके बाद कुछ कुछ चीज़ हमारे में खुली, हमारी लंदन pharmacopoeia पहले चल रही थी, फिर बंगाल वाली खुल गई हमारी, उसके बाद हमारा दो ईयर कोर्स हुआ, और ये सब होने के बाद हमारा मेन एवोल्यूशन कहाँ से शुरू हुआ, 1930 से, कि जब हमारी एक कमेटी बनाई गई आर एन चोपड़ा के नेतृत्व में गवर्नमेंट के द्वारा, और जैसे ये आई इन्होंने सब खोजबीन किया, और उसके बाद हमारी पहली फार्मास्यूटिकल सोसाइटी नाइनटीन में ओपन की गई, जिसका नाम यहाँ पर यूपीपीए यानी कि यूनाइटेड प्रोविंस फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन रखा गया। और जस्ट एक साल बाद भाई ये नाम बदल के क्या कर दिया गया, इंडियन फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन यानी कि आईपीए कर दिया गया। तो इसको याद रखना, ये बहुत ज़्यादा मतलब रोल प्ले करती है। अब यहाँ तक तो आप समझ गए क्या एवोल्यूशन हुआ, लेकिन अब हमारी एजुकेशन के फील्ड में क्या हुआ एक्चुअल में, वो यहाँ पर आता है कि 1937 में, एक तरह से 37 ही बोलते हैं, लेकिन जो बैच हमारा पूरा चलता है आप लोगों ने देखा होगा उसको 37 38 बोलेंगे, यानी कि अभी जो आप लोगों का चल रहा है वो क्या इतना है 23 24 चलेगा अगर आपके अभी हो रहे हैं, और एग्जाम जस्ट अभी हो रहे हैं तो वो आपका 22 23 बैच है। तो यही हमारा है कि इस बैच में क्या हुआ था, प्रोफेसर महादेव लाल श्रॉफ, जिनको हम जो है फादर ऑफ इंडियन pharmacy भी कहा जाता है, ये दो नंबर में आता था क्वेश्चन, इसको आप याद रखना। देखो मैं आपको बताता जा रहा हूँ जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है इसको आप समझ लो। तो इनको फादर ऑफ इंडियन pharmacy कहा जाता है। इन्होंने जो है रेगुलर डिग्री कोर्स स्टार्ट किया बी pharmacy को बी एच यू के अंदर, यानी कि पहली बार pharmacy पढ़ाई गई कहाँ पर, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में, जो काफ़ी ज़्यादा हमारी पुरानी है और आज भी हमारी टॉप टेन के अंदर रहती है। तो समझ रहे हो ना कब से यहाँ पे बढ़ गया है। तो ये 1937 में पहली बार हमारे बी pharmacy कोर्स इसके अंदर हमारा आया गया था, ठीक है। और उस टाइम ये बी pharmacy हमारी तीन साल की थी, बाद में ये हमारी चार साल की हुई। तो आप ये पॉइंट समझ गए, याद रखना ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद 1940 में जो यहाँ पे पढ़ते जा रहे थे उन्हीं के कुछ नाम से आप याद कर लो, वरना कोई इनका इतना ज़्यादा रोल नहीं है। तो पहले हमारे सुभद्र कुमार पटनी थे जो हमारे पहले pharmacy ग्रेजुएट बने, जिन्होंने यहीं से की। और और उसी साल 1940 में जो हमारे महादेव लाल श्रॉफ थे, जो फादर ऑफ इंडियन pharmacy हैं, उन्होंने एम फार्मा भी इंट्रोड्यूस कर दी बीएचयू के अंदर। तो तुरंत वहाँ पर एम फार्मा करने लग गए। और पहले जो एम फार्मा यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट बंदे थे उनका नाम था गोरख प्रसाद श्रीवास्तव, जिन्होंने 1943 में पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ली थी। फिक्र ना करो, ये थोड़ा हिस्ट्री वाला पार्ट है इसलिए बोर हो रहे हो, बाद में बहुत ज़्यादा आपको इंटरेस्ट भी आएगा इन सब चीज़ों में। उसके बाद अगर हम बात करें 1944 में, तो जो हमारा पहला डिग्री कोर्स pharmacy का था वो यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब लाहौर में शुरू किया गया, जो अभी की पंजाब यूनिवर्सिटी है, चंडीगढ़ के अंदर जो पंजाब यूनिवर्सिटी है जो अभी भी है और वो भी टॉप टेन के अंदर रहती है, उसको ये नाम है, यानी कि पहले लाहौर में था, फिर ये डिवाइडेशन हो गया और ये सब चीज़ हो गई, तो अब इसमें आ गया। तो ये 1944 में आ गया। तो ये सब हमारा चलता रहता था। उसके बाद यहाँ पे जो लाइन दिख रही है, इसके बाद हमारा क्या है, आफ्टर हमारा क्या है, इंडिपेंडेंट है। तो आफ्टर इंडिपेंडेंट यहाँ पर क्या हुआ, 1948 में सबसे पहले हमारी pharmacy एक्ट बनाया गया। उसके बाद 1949 में हमारा पीसीआई, जिसके तहत आज भी हमारी जो मतलब कॉलेज सब है वो हमारे चल रहे हैं, पीसीआई के अकॉर्डिंग बोलते हैं ना, तो वो हमारी 1949 में बनाई गई और ये हमारी pharmacy एक्ट के अंदर बनाई गई। तो pharmacy एक्ट हमारा सबसे बड़ा एक्ट था जो 1948 में यहाँ पर लाया गया था। और उसके बाद हमारी पहली pharmacy education रेगुलेशन, ये भी हमारी pharmacy एक्ट पीसीआई के अंडर चलती है, ये हमारी 1953 में बनाई गई। और इन्होंने यहाँ पर क्या है, डी फार्मा की शुरुआत की। मतलब एजुकेशन रेगुलेशन ने देखा कि लोगों के पास काफ़ी कम टाइम रहता है, तो अगर कोई शॉर्ट कोर्स हो तो डिप्लोमा कोर्स भी हमारा pharmacy का यहाँ पर ले लिया गया। और यहाँ पर हम इसी साल हमारे पहले पीएचडी होल्डर निकले, जिनका नाम क्या था, सीओ बिहारी लाल। उसके बाद 1955 में पहली हमारी इंडियन pharmacopoeia लॉन्च की गई, यानी कि फर्स्ट इंडियन pharmacopoeia एडिशन हमारा 1955 में निकला। बाकी और भी जो इंडियन pharmacopoeia वो आगे लिखे हुए हैं, बस मैंने यहाँ पर समझा दिया। उसके बाद 1991 में पहला हमारा नाइपर का कॉलेज खुला था, जो आज वर्ल्ड फेमस कॉलेज होते हैं हमारे नाइपर के, तो वो हमारा पहला नाइनटीन नाइन में 1991 में खुला था, जिसका नाम था नाइपर मोहाली नाम से।
और under the director of doctor C L Cole. तो ये हमारा था कुछ हिस्ट्री, कैसे क्या चलता रहा, इतना कुछ इवेल्युएट होता गया और आज आप कंडीशन देख रहे हो इमर्जिंग फेज है और आफ्टर कोरोना काल तो बहुत ही ज़्यादा pharmacy को वैल्यू मिलने लगी है। तो ये चीज़ें आप सारी की सारी समझ गए होंगे। अब हम यहाँ पर समझते हैं pharmacy कोर्स हमारे इंडिया में कौन कौन से चल रही हैं। तो सबसे छोटा हमारा है डिप्लोमा इन pharmacy, जो हमारा कितने का है, दो ईयर का यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। फिर हमारा B Pharmacy यहाँ पर अब चार साल का मिल जाता है। उसके बाद हमारा एम pharmacy यहाँ पर क्या है, ये आपको दो ईयर का अलग से मिल जाता है। उसके बाद ये हमारे एक तरह से मास्टर ऑफ साइंस है, ये तीन तीन साल के कोर्स हैं। फिर master of technology in B pharmacy, M tech pharma. फिर यहाँ पर doctor of pharmacy pharm D वाला एक कोर्स भी आपको देखने को मिलता है। और उसके बाद यहाँ पर ये पीएचडी कोर्स है, जो इसके अंदर क्या है, doctor of philosophy in pharmacy, यानी कि देखा जाए एक तरह से सेवन कोर्स है। इन तीन के बारे में आप अच्छे से जानते हो और ये दो भी आपने सुने होंगे, ये थोड़े नए हैं जो अगर आप उस फील्ड में नहीं हो तो अलग से आप कर सकते हो, एक तरह से ग्रेजुएशन टाइप हो गई। तो ये आप यहाँ पर समझ गए होंगे, टोटल सेवन कोर्स है। अब अगर एग्जाम में कई बार होता है कि भाई हिस्ट्री थोड़े से अलग तरीके से आ गई है, पाँच नंबर में आ गई है, तो आप कैसे लिखोगे? तो उसके लिए मैंने कुछ इस तरह लिखा है, तो आप इस तरह भी लिख सकते हो कि हिस्ट्री हमारी पांच पार्ट्स में डिवाइड थी। पहला हमारा एंशियंट एरा था, दूसरा हमारा एम्पेरिक एरा था, तीसरा हमारा इंडस्ट्रियलाइजेशन एरा था, चौथा हमारा पेशेंट एरा था, पांचवा हमारा जेनेटिक इंजीनियरिंग एरा था। ठीक है, तो इनको आप समझ लो कैसे क्या था। तो एंशियंट एरा हमारा सोलह सौ ईस्वी से पहले की बात हो रही थी। एम्पेरिक एरा हमारा सोलह सौ से उन्नीस सौ चालीस के बीच है, इंडस्ट्रियलाइजेशन एरा उन्नीस सौ चालीस से उन्नीस सौ सत्तर के बीच है और पेशेंट एरा उन्नीस सौ सत्तर से आज तक हमारा चलता आ रहा है और ये हमारा बिल्कुल ही न्यू हॉरिजन के बारे में। अब एंशियंट एरा हमारा एक तरह से आयुर्वेदिक वाला टाइम था, जब हमारा कैसे ठीक होता था, पत्ती पत्ते वगैरह और जानवरों के एक्सट्रैक्ट, इन सब चीज़ों से हम ठीक करते थे। उस टाइम हमारे जो हिप्पोक्रेट्स थे, फादर ऑफ मेडिसिन कहा जाता, तो ये चीज़ हमारी आपने थोड़ी बहुत बातें कर लेना। फिर एम्पेरिक एरा हमारा जहाँ पे pharmacopoeia की हमारी मतलब एक तरह से introduction हुआ था, pharmacopoeia क्या होते हैं और इन्हीं का यूज़ करके हमारा एलोपैथिक सिस्टम की एक तरह से एंट्री हो रही थी और ये सब हमारा चल रहा था। उसके बाद इंडस्ट्रियल एरा में हमारे जो वर्ल्ड वार हो रहे थे, लड़ाई वगैरह हो रहे थे, युद्ध हो रहे थे, तो उस टाइम पर बहुत ज़्यादा हमारा डेवलपमेंट हुआ था, नई नई इंडस्ट्री बनी थी और इसमें कदम उठाए थे। तो ये हमारा डेवलपमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज वगैरह की डेवलपमेंट हुई थी। और पेशेंट एरा में हमारा डेवलपमेंट, नई नई मेडिसिन हमारी बनने लगी थी और pharmacy education हमारी बहुत ज़्यादा स्प्रेड हुई थी और इसमें हमारा एक तरह से फ्यूचर बोल सकते हो। तो ये मैंने शॉर्ट लिख दिया है, वैसे इसी में आप जो अभी तक पॉइंट पढ़े थे उनको इंक्लूड कर सकते हो। तो ये जस्ट है कि अगर आपको मान लो दो नंबर पाँच नंबर में आता है, कुछ भी नहीं आता आपको ये चीज़ है हिस्ट्री, अगर किसी को मतलब जो मैंने बोला किसी को हिस्ट्री में इंटरेस्ट नहीं, नहीं समझता, तो वो ये वाला पॉइंट हिस्ट्री में मार के आ सकता है, काफ़ी अच्छे से सारी चीज़ हो जाएंगी। तो यहाँ पर हमने हिस्ट्री वाला पार्ट Cover कर लिया, जो काफ़ी ज़्यादा बोरियत वाला पार्ट था, बहुत ज़्यादा जैसे थे हो गया। तो यहाँ पर हमने शॉर्ट में ही समझा जितना आता है जो आप लिख के आ सकते हो। अब हमारा क्वेश्चन यहाँ बनता है pharmacy as a career क्या कैसे है और फिर pharmacopoeia के बारे में हम बात करेंगे। तो अगर आप pharmacy as a career के बारे में देखें तो देखो आप भी जानते हो कि आज के क्षेत्र में pharmacy का बहुत ज़्यादा स्कोप है और मतलब बहुत ही चल रहा है आज के, क्योंकि इमर्जिंग फेज है जहाँ देखो दवाइयों के बारे में और इसमें मार्जिन बहुत होता है। मान लो कोई भी टैबलेट अगर है तो मान लो दस बीस रुपये की अगर कंपनी से प्रोडक्शन निकल रही, वही टैबलेट आगे जाके एक सौ बीस, सौ रुपये, एक सौ तीस इस तरह जाके बिकती है, यानी कि टोटल जाके, यानी कि टोटल देखा जाए लगभग आपको एक ही पूरे टैबलेट के पत्ते पे सौ सौ रुपये तक का फायदा हो जाता है। तो बहुत ज़्यादा मार्जिन होता है, इसीलिए ये बहुत बड़ा क्षेत्र है और इंडिया में तो अब इसकी ग्रोथ और भी ज़्यादा होती जा रही है। तो देखा जाए तो pharmacy का बहुत बड़ा मतलब कैरियर है।
और सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि pharmacy हमारा एक तरह से हेल्थ केयर सर्विस के पार्ट है एक तरह से, यानी कि जो मतलब हॉस्पिटल हो गए, कॉलेज हो गए, तो इन सब में आपको देखोगे आज तो फार्मासिस्ट आपको जरूर ही मिलता है। कोई भी मेडिकल शॉप है pharmacy वाला मिलेगा आपको, कहीं भी आप देखोगे भाई मतलब दवाई दे रहा है कोई हॉस्पिटल के अंदर है, आजकल वार्ड बॉय में भी बहुत ज़्यादा pharmacy वाले यूज़ करते हैं, इमरजेंसी में भी हेल्प कर देते हैं। तो नॉलेज जैसे जैसे बढ़ती जा रही है pharmacy का प्रोफेशन और फार्मासिस्ट लोग जो है उनकी वैल्यू और ज़्यादा बढ़ती जा रही है। तो यही हमारा pharmacy की बहुत ज़्यादा आप इसमें कर सकते हो। अब वो pharmacy एक इमर्जिंग फेस है जिसमें बहुत स्कोप है। अब मैंने कुछ यहाँ पांच पॉइंट्स लिखे हैं जिनको आप यूज़ करके लिख के आ सकते हो। तो एग्जाम में कभी आएगा तो आपको लिखोगे write a note on pharmacy as a career, तो ये कुछ चार बातें आप लिख देना, कुछ बना के लिख देना। और ये पांच पॉइंट आपको याद रखने हैं जो बहुत ही अंदर बहुत सिंपल है, बस नाम आप याद रखोगे आप बड़े आराम से इसको लिख के आ सकते हो। पहला हमारा अकेडमिक्स आता है, सेकंड हमारा इंस्टीट्यूट या कॉलेज आता है, थर्ड हमारा रेगुलेटरी डिपार्टमेंट आता है, फोर्थ हमारा केमिस्ट शॉप खोल सकते हो, फिफ्थ हमारी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज है। अब इनको समझो क्या कैसे एक एक करके। तो अगर हम अकेडमिक्स के बारे में बात करें तो a person who has completed या डन his और her study in the field of pharmacy, कोई भी बंदा अगर pharmacy फील्ड में स्टडी अपनी डेवलप कर लेता है, कंप्लीट कर लेता है, तो वो असिस्टेंट प्रोफेसर बनता है, प्राइवेट टीचर बन सकता है, कहीं पे ट्यूशन पढ़ा सकता है। तो ये सारे काम जो है वो बंदा कर सकता है। तो ये एक हमारा हो गया, आपको कुछ नहीं करना, ये मैं कह रहा हूँ ना आपको ये पांच पॉइंट याद होने चाहिए, इन्हीं के बेस पर आप बना बना के आगे की कहानी लिख सकते हो। तो अकेडमिक्स में सिंपल है कि आपको टीचर बन सकते हो आप, एक तरह से क्या है सिंपल कि असिस्टेंट प्रोफेसर बोलते हैं, टीचर आप बन सकते हो, प्रोफेसर पर्सनल बन सकते हो, कोचिंग करा सकते हो किसी को, भाई अपना पर्सनल कोचिंग वगैरह खोल सकते हो, ये सारे काम आप कर सकते हो। बाकी गवर्नमेंट सेक्टर में भी आप टीचर की पोस्ट वगैरह पे जा सकते हो, काफ़ी अच्छा स्कोप है। तो बस देखा जाए तो इसमें आपको ये बताना है कि आप pharmacy अगर कर लेते हो तो आप क्या क्या काम कर सकते हो जो आप किसी भी शॉर्ट वीडियो से भी अच्छे से लिख के आ सकते हो। तो ये आप समझ गए। उसके बाद सेकंड हमारा आता है इंस्टीट्यूट या कॉलेज, यानी कि अकेडमिक्स आप टीचर बन सकते हो, दूसरा आप इंस्टीट्यूट और कॉलेज भी ओपन कर सकते हो। तो अगर कोई भी क्वालिफाइड पर्सन है जिसने ये कंप्लीट कर लिया है, वो एजुकेशन इंस्टीट्यूट भी ओपन कर सकता है और स्टूडेंट्स को सर्व कर सकता है, यानी कि बच्चों को पढ़ा सकता है आगे जाके। और उसके बाद एक और ऑप्शन है कि वो प्राइवेट कोचिंग इंस्टीट्यूट वगैरह भी ओपन कर सकता है। बस मैंने यहाँ शॉर्ट में लिखा, बाकी तो इन सबको करने के लिए आपको प्रॉपर मतलब बहुत सारा पेपर वर्क चाहिए, डॉक्यूमेंट चाहिए और आपको परमिशन चाहिए गवर्नमेंट की, कैसे क्या करना है वो अलग बात है, बट आप ये सारे काम कर सकते हो। और अगर कुछ नहीं करना सिंपल, तो आप चार बच्चों को बैठा के पढ़ा सकते हो, उसके लिए आपको कुछ नहीं चाहिए, आप फ्री ऑफ मतलब जैसे भी आप चाहो वैसे आप पढ़ा सकते हो। यूट्यूब पर तो पढ़ाना बहुत आसान है ही जो मैं कर रहा हूँ, तो आप ये सारे काम भी कर सकते हो pharmacy के थ्रू। बाकी थर्ड आता है रेगुलेटरी डिपार्टमेंट। तो अगर कोई भी क्वालिफाइड पर्सन है वो अपना लक जो है गवर्नमेंट सेक्टर में भी आजमा सकता है और जॉब वगैरह ले सकता है। तो बहुत सारी जॉब्स हमारी इसके अंदर होती है, मैं डिटेल्स में नहीं जाऊंगा, बस आपको नाम बता देता हूँ। तो जैसे ड्रग इंस्पेक्टर बन सकते हो, बहुत ज़्यादा स्कोप है भाई, छापे वगैरह मारो, एकदम एक तरह से यूपीएससी समझ लो कि रियल लाइफ का होता है, आप यूपीएससी वाले सर बन जाओगे अगर आप ड्रग इंस्पेक्टर बन जाते तो। बाकी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आपको जॉब मिल सकती है, रेलवे फार्मासिस्ट में आप जा सकते हो, गवर्नमेंट इंडस्ट्रीज होती हैं उनमें आप जॉब ले सकते हो, गवर्नमेंट टीचर बन सकते हो, कुछ एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट होते हैं जैसे ड्रग टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड, मतलब बहुत सारी कमेटी होती हैं जो मतलब pharmacy को रेगुलेट करती हैं, जैसे पीसीआई हो गई, ये हो गई, तो इनके अंदर भी आप जा सकते हो। और इसके अलावा आर्मी फार्मासिस्ट भी आप बन सकते हो, अगर किसी का आर्मी वगैरह में जाना हो तो ये काम भी आप कर सकते हो। तो ये कुछ ऑप्शन है जो आप रेगुलेटरी डिपार्टमेंट की गवर्नमेंट सेक्टर में जाके भी कर सकते हो।
बाकी एक सदाबहार काम तो आपको हमेशा पता है कि केमिस्ट शॉप आप ओपन कर सकते हो। अगर आप कुछ भी नहीं कर रहे हो, आपने वही डिग्री कंप्लीट की, आपने लाइसेंस बनाया और अपनी मेडिकल शॉप खोल के बैठ जाओ, वहाँ पे दवाइयाँ दो बच्चों को और बिल्कुल टेंशन नहीं है। तो ये केमिस्ट शॉप आपके लिए बहुत बेस्ट ऑप्शन है, आप ये कर सकते हो। अगर आपको किसी की गुलामी या नौकरी वगैरह नहीं करनी, आप अच्छे से ये काम कर सकते हो। गुलामी नहीं बोल सकते क्योंकि आजकल सब आ, मतलब ट्रेंड हो गया, सब मिलजुल के करते हैं, अच्छे से काम करते हैं। कोई भी पहले जैसा नहीं है कि हुक्म चला के चला रहा हो, सब कुछ अच्छे से मिल के काम कर सकते हैं। तो उसको हम जॉब ही बोलें तो काफ़ी बेहतर है। उसके बाद अगर हम फिफ्थ पोजीशन पर समझे तो हमारा आएगा फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, यानी कि अगर आपको कुछ बड़ा ही करना है भाई, फोड़ना है आपको बहुत ज़्यादा, तो आपका ये भी स्कोप है कि आप भाई कोई अपनी कंपनी ओपन कर सकते हो। तो कंपनी ओपन करने के लिए आप बहुत सारे मतलब पेपर वर्क ये सब करने पड़ेंगे, जगह चाहिए, रुपया चाहिए बहुत सारा, लेकिन कंपनी ऑफर करके आप क्या कर सकते हो, मैक्सिमम नंबर ऑफ जॉब्स लोगों को दे सकते हो। यानी कि आपने खुद के लिए तो किया, दूसरों के लिए भी आप स्कोप तैयार कर रहे हो। तो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री ओपन करना भी अब काफ़ी बेस्ट ऑप्शन हो गया। अब इसके अंदर आपके लिए चार पांच चीज़ें आएगी, जैसे कंपनी के अंदर रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट हो गया, जो मतलब मेडिसिन वगैरह कैसे बनती है उनमें सारा काम करते हैं। फिर प्रोडक्शन हो गया, जहाँ पर दवाइयों की मैन्युफैक्चरिंग की जाती है, वो चीज़ आप देख सकते हो। फिर एनालिसिस में हमारे दो डिपार्टमेंट आते हैं, एक हमारा क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट, एक हमारा क्वालिटी एश्योरेंस डिपार्टमेंट, एक हमारा क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट। इनके बारे में आपने सुना जरूर होगा। इसके अंदर आप जॉब ले सकते हो भाई, दवाइयों की सारा कुछ चेक बैक ये सब कर सकते हो। उसके बाद मार्केटिंग लाइन में क्या है, आपने जो दवाइयाँ कंपनी बनी उसको बेचने की ट्रिक, आप इधर उधर जाके सेल कर रहे हो, सेल्स बॉय बन सकते हो, मार्केटिंग डिपार्टमेंट बन सकते हो, होल सेल का काम कर सकते हो, रिटेल सेल का काम कर सकते हो, बहुत सारे काम है आप जो इसके अंदर कर सकते हो। और सबसे लास्ट यहाँ पर क्या है, फार्माको विजिलेंस डिपार्टमेंट। तो इसका क्या है, जैसे कोई ड्रग हमारी लॉन्च हो जाती है, चल रही है, उसके बाद उसके एडवर्स इफेक्ट उसके ऊपर हम आफ्टर मतलब स्टडी करते रहते हैं कि कोई ड्रग हमारा नुकसान तो नहीं कर रहा, तो ये सब स्टडी भी आप कर सकते हो। तो फार्माको विजिलेंस डिपार्टमेंट भी आप जा सकते हो। तो ये कुछ पॉइंट्स है जो यहाँ बताते हैं कि भाई pharmacy का करियर क्या है। तो बस वही बता रहा हूँ, एग्जाम में आएगा ये आपको चार बातें लिखनी है, आप चाहो pharmacy की डेफिनेशन लिख देना। उसके बाद यहाँ पांच पॉइंट है, अकेडमिक्स क्या होते हैं, इंस्टीट्यूट कॉलेज, मतलब अकेडमिक्स में आप जा सकते हो, मतलब टीचर वगैरह बन सकते हो, कॉलेज या इंस्टीट्यूट खोल सकते हो, प्राइवेट कोचिंग खोल सकते हो, गवर्नमेंट सेक्टर में आप drug inspector, government hospital, railway, pharmacist, army pharmacy, इतना कुछ बन सकते हो। केमिस्ट शॉप तो भाई सबसे बेस्ट ऑप्शन है, लास्ट और बेस्ट है। और इंडस्ट्री वगैरह आप ओपन कर सकते हो, तो उसके लिए आप लोगों के लिए जॉब ओपन कर दोगे। रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में, प्रोडक्शन में जा रहे हैं, एनालिस्ट में जा रहे हैं, मार्केटिंग में जा रहे हैं, पैकेजिंग में जा रहे हैं, आप भी कुछ अपनी तरफ से बना बना कर लिख के आ सकते हो। तो ये क्वेश्चन सिंपल है और काफ़ी बार आ जाता है, तो आपके मजे आ जाएंगे। बाकी अब हमारा इसमें लास्ट टॉपिक आता है pharmacopoeia के बारे में। तो वैसे इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अगर कभी आ भी जाता है तो मैं आपको शॉर्ट ही बता रहा हूँ कैसे आप लिख लोगे। पाँच या सात नंबर में ही आता है और लॉन्ग में आएगा तो दो तीन क्वेश्चन मिला के आएगा। तो pharmacopoeia के बारे में अगर हम सिंपल टर्म समझे क्या होती है, कैसे होती है, तो आप लोगों ने Indian pharmacopoeia I P I P बहुत बार सुना होगा और कॉलेज वगैरह में भी आपने कभी कभी सुना होगा कि भाई आईपी का रेफरेंस ले लो, ये ले लो, वो ले लो। तो इंडियन pharmacopoeia एक्चुअल में क्या होती है, जैसे मान लो एक स्टैंडर्ड बुक है, यानी कि किसी भी किसी भी कंपनी वगैरह में, सॉरी किसी भी इंडस्ट्री वगैरह है या पूरा जो हमारा इंडिया है उसमें एक है ऑफिशियल स्टैंडर्ड बुक है। अब अगर मैं आपसे बोलूँ कि आपको क्या करना है, ये वाला ड्रग बनानी है, आपको पैरासीटामोल बनानी है, तो आप कैसे बनाओगे भाई? कोई तो आपको रेफरेंस चाहिए, कहीं से तो देख के बताओगे, रेसिपी कहीं तो चाहिए भाई, कैसे बनाए। आपसे मान लो ये बता दे भाई ये खाना बनाओ या रोटी बनाओ, तो पहले आपने कहीं तो देखी होगी तभी तो बनाओगे। तो आपने यूट्यूब पर देखो या घर पे सीखो, मम्मी पापा कहीं से तो सीख ही रहे हो ना। तो वही है कि जो हमारा ड्रग, मान लो हमको कोई भी ड्रग या मेडिसिन बनानी है, उस टाइम पर हम क्या करते हैं भाई, उस मेडिसिन के बारे में सारी चाहिए कि कैसे बनानी क्या, तो वो सारी प्रॉपर चाहिए। ऐसा नहीं कि भाई मान लो मैंने बता दिया, हो सकता है कुछ गलत बता दिया हो, तो उसकी जो प्रॉपर स्टैंडर्ड ऑफिशियल, यानी कि एक ऑफिशियल होता है कि भाई ये तो पक्का ही है, ये एकदम स्टैंडर्ड है, ये हो गया तो ये पक्का है, तो वो आपको इंडियन pharmacopoeia के अंदर मिलेगा। यानी कि जो pharmacopoeia हमारी कुछ इस तरह की स्टैंडर्ड बुक होती हैं जिनके अंदर हमारा ड्रग कैसे बनेगा, उसमें क्या क्या चीज़ें पड़ेंगी, उनके क्या नुकसान हो सकते हैं, क्या फायदे हो सकते हैं, इस तरह की टोटल इन्फॉर्मेशन हमारी उस pharmacopoeia बुक के अंदर लिखी होती है। और ये जो हमारी pharmacopoeia है वो हमारी हर एक के लिए अलग अलग होती है, यानी कि हमारे हर एक देश के लिए अलग अलग होती है, जो हमारे इंडिया में गवर्नमेंट के ऑथराइजेशन में पब्लिक की जाती है, यानी कि गवर्नमेंट की निगरानी में। तो वही है, इसको अगर हम डिफाइन करें तो it is defined as a book of standard applicable to drug and their common dosage form and pharma pharmaceutical a publish in a country under the authority of its own government. तो ये थोड़ी सी टेक्निकल टर्म है, आप सिंपल वाली समझो कि द टर्म pharmacopoeia, जो हमारा pharmacopoeia का टर्म है, ये हमारा दो वर्ड से मिलकर बना है। पहला हमारा इसमें आ जाता है फार्मेको, तो फार्मेको को अगर हम उठाएं तो ये हमारा फार्मेकॉन बन जाता है, और पोइया वर्ड हमारा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ये हमारा पोइया वर्ड है। तो फार्मेकॉन का मतलब क्या होता है, ड्रग्स होता है, और पोइया यानी कि pharmacopoeia बोलते हैं एक तरह से इसको, पोइया नहीं पिया बोलते हैं। तो pharmacopoeia का मतलब होता है मेक, यानी कि सिंपल दोनों को मिलाएं तो क्या ड्रग्स हम कैसे बना रहे हैं, यानी कि how to make a drug. तो वही है कि ये हमारी वो बुक होती है, अगर मैं सिंपल करूँ तो it can be defined as it is a standard official book. ये मैंने खुद बनाई, आप इसको याद कर लेना, बहुत सिंपल है कि ये हमारी क्या है, एक स्टैंडर्ड ऑफिशियल बुक है जिसके अंदर क्या है, कोई फॉर्मूला लिखा हुआ है या कोई मोनोग्राफ लिखा हुआ है, जिससे हमको ये पता लग रहा है कि how to make a drug, यानी कि कोई भी ड्रग को हम कैसे बनाएं। और सबसे बड़ी चीज़ कि ये हमारी गवर्नमेंट ऑथराइज है, तो हम इसको एकदम ऑफिशियल बोल सकते हैं कि भाई ये हमारी क्या ऑथराइज है एकदम गवर्नमेंट की है, ठीक है। तो ये हमारा जो है मोनोग्राफ्स को कंटेन करता है। अब मोनोग्राफ क्या चीज़ होती है, इसको आप शॉर्ट में समझ लो। तो सिंपल मान लो कि इस तरह के हमारे जैसे कोई भी बुक है तो पैराग्राफ टाइप इस तरह के हमारे मोनोग्राफ लिखे होते हैं। अब मोनोग्राफ में क्या है, तो मान लो यहाँ पर अगर मैंने पैरासीटामोल लिख दी, पैरासीटामोल को शॉर्ट में पीसीएम बोलते हैं, तो पैरासीटामोल अगर मैंने यहाँ पे लिख दिया तो क्या होगा कि इसके बारे में सारी बातें, कितनी डोज देनी है, कितना क्या कराना है, कैसे मिक्स करनी है, कैसी बातें करनी है, इस तरह सारी की सारी एडवर्स इफेक्ट है, यानी कि इनके नुकसान क्या हो सकते हैं, सारी बातें यहाँ पैरासीटामोल के बारे में लिख दी हैं। अब ये पूरा जो एक है इसको हम क्या बोलते हैं, मोनोग्राफ बोलते हैं। तो इस तरह की हमारी सारी इन्फॉर्मेशन ड्रग्स के बारे में लिखी होती हैं। तो ये मोनोग्राफ्स हमारे क्या है, ये पूरी जो कंटेन करती है pharmacopoeia. तो आई होप आपको pharmacopoeia समझ आ गया होगा। डेफिनेशन यहाँ पे सिंपल है, कई बार दो नंबर में डेफिनेशन पूछ ली जाती है, तो इसको आप अच्छे से पढ़ सकते हो। बाकी अगर हम यहाँ पे टाइप्स के बारे में बात करें तो जो हमारे pharmacopoeia है वो हमारे Indian pharmacopoeia, British pharmacopoeia, USP United State pharmacopoeia, European pharmacopoeia, बाकी एक्स्ट्रा में बहुत सारे जो अलग अलग देश हैं हमारे, सबकी अपनी अपनी pharmacopoeia है, वो हम यहाँ यूज़ कर सकते हैं। और pharmacopoeia कैसे आई थी वो आपने हिस्ट्री वाले पार्ट में देख ही लिया था, कैसे हमारी ये डेवलप हुई थी। तो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है इंडियन pharmacopoeia, क्योंकि अगर क्वेश्चन भी आता है कई बार तो इसी के ऊपर आ जाता है।
मैक्सिमम से मैक्सिमम ब्रिटिश के ऊपर आता है, ज़्यादा कुछ नहीं आता है। तो आप दो चार लाइनें लिख दोगे, उसी में आपका सारा काम हो जाएगा। अब कैसे करना है, तो अगर इसके ऊपर क्वेश्चन आता है या कुछ भी आता है, आपने पहले डिफाइन कर लिया क्या कैसे होती है pharmacopoeia, ऊपर वाली को छोड़ो, नीचे वाली आप डिफाइन कर देना। एग्जाम्पल्स में आप ये लिख सकते हो पूरे के पूरे। तो अब अगर इसमें पहले हम इंडियन pharmacopoeia के बारे में बात करें तो यहाँ पर क्या है कि it is an official test responsible for the quality control and assurance of pharmaceutical in India. यानी कि जो हमारी इंडियन pharmacopoeia है वो हमारी एक तरह से ऑफिशियल बुक है जो हमारे इंडिया के अंदर जितने भी फार्मास्यूटिकल्स हैं, यानी कि जो भी हमारे pharmacy रिलेटेड प्रोडक्ट हैं, pharmacy के जितने भी प्रोडक्ट हैं, उनकी क्वालिटी कंट्रोल के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। यानी कि अगर उसमें कोई भी क्वालिटी गड़बड़ है तो हमारे इंडियन pharmacopoeia की फॉल्ट होगा, क्योंकि इसी में से देखकर हम उन चीज़ों को ठीक कर सकते हैं। तो अगर इसमें कोई भी गलती नहीं हो सकती, क्योंकि हम इसी से क्या कर रहे हैं, ऑफिशियल मान के सब चीज़ों को ठीक से बना रहे हैं। तो एक तरह से देखा जाए तो जो हमारी इंडियन pharmacopoeia आईपी है वो हमारी identity, purity and strength of drug, कोई भी जो हमारा ड्रग है वो कितना ताकतवर है, एफिकेसी कितनी है, कितना प्योर है और वो है कौन सा, इन सबको डिफाइन करेगा कौन, इंडियन pharmacopoeia. उसके अंदर सारी की सारी चीज़ें हमारी लिखी होती हैं। उसके बाद जो हमारी ये बुक है इसने अप्रूवल कहाँ से प्राप्त किया है, एक हमारा ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट है 1940 एंड रूल 1945, इसके सेकंड हमारा जो शेड्यूल है उसके अंदर में हमारी जो इंडियन ऐप है वो अप्रूव की गई है और वो हमारे इंडिया में एप्लीकेबल है। बाकी जो इंडियन pharmacopoeia है इसको पब्लिश करते हैं आईपीसी, यानी कि इंडियन pharmacopoeia कमीशन है। आप चाहो तो ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके भी देख सकते हो, वहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। गूगल पे टाइप करके देख लो आईपीसी इंडियन pharmacopoeia कमीशन या इंडियन pharmacopoeia क्या होता है, सारा मिल जाएगा। और एक अगर थोड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट बनाया तो जो इंडियन pharmacopoeia है या हमारी जो pharmacopoeia है इसकी कीमत पता है कितनी है, पचास हज़ार रुपये की सिर्फ एक बुक। यानी कि जो इंडियन pharmacopoeia है जितने भी वॉल्यूम है एक दो, वो पूरे आपको पचास हज़ार रुपये के मिलेंगे। तो इतनी महंगी हमारी बुक होती है। अब अगर क्वेश्चन आता है पाँच सात में तो ये आप बातें लिख दोगे, ये लिख दोगे। अब यहाँ पर मैंने एडिशन लिखे, यानी कि इंडियन pharmacopoeia ऐसा नहीं कि एक बार बना दी हो गया काम, इसको हम साथ के साथ जो है ठीक करते रहते हैं। और इसके साथ में साथ क्या कर सकते हैं, ठीक तो की, लेकिन बाद में हम क्या करते हैं और भी नई नई हमारी एडिशन इसके आते रहते हैं। तो फर्स्ट एडिशन हमारा आया था 1955 में। और आ, ये अडेंडम क्या होते हैं, जैसे मान लो आपने सब्जी बनाई, मान लो खाना बन गया, अब आप खा रहे हो, आपको लग रहा है भाई इसमें नमक कम है, तो आपने क्या किया ऊपर से वो नमक डाल दिया। तो यहाँ पर क्या किया आपने पहले एक सब्जी बना दी और जो सब्जी आपने बनाई उसका पूरा आपने रेसिपी लिख दी कि आपने ये किया था वो किया, सबसे पहले ये किया। अब आप खा रहे हो आपको नमक कम किया, आपने क्या किया ऊपर से नमक डाल दिया, तो उसको भी आपने एक अलग से अलग, भाई इसमें आप एडिट तो करोगे नहीं कि इस टाइम नमक ज़्यादा डालना था, आपने क्या किया यहाँ पर अलग से लिख दिया कि after add some salt in इसमें। तो इसी तरह के हमारे होते हैं एडेंडम, एडेंडम इसको हम सप्लीमेंट भी बोलते हैं कि आपने इसको क्या किया थोड़ा सा ऑप्टिमाइज ठीक किया। तो मान लो उन्नीस सौ पचपन में हमारी ये पूरी लिख दी गई, फर्स्ट एडिशन हमारा लॉन्च हो गया, इंडियन pharmacopoeia आ गया। अब इसमें कुछ भी इनको गड़बड़ लगी, इन्होंने 1960 में थोड़ा बहुत उसको ठीक किया, तो इन्हीं को हम क्या बोलते हैं अडेंडम बोलते हैं, ठीक है। तो ये आप यहाँ देख सकते हो। बाकी इसके अंदर हमारे मोनोग्राफ नाइनटीन 986 थे, वॉल्यूम हमारे दो थे यहाँ पे। इसी तरह हमारा सेकंड एडिशन जो इंडियन फार्मा वो 1966 में आया था और इसमें अडेंडम हमारा आता है नाइनटीन सप्लीमेंट आया था 1975 में, मोनोग्राफ आठ सौ नब्बे थे, वॉल्यूम हमारे तीन थे। थर्ड एडिशन हमारा आता है 1985 में, सप्लीमेंट हमारा 1989 में किया गया और सेकंड सप्लीमेंट यानी कि फिर से ये हमारा हर साल नहीं बनाते, फिर से हमारा समझो नाइनटीन नाइन्टी वन में किया गया। दो सौ इकसठ मोनोग्राफ है, वॉल्यूम हमारे दो हैं। फोर्थ एडिशन हमारा आता है नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में, जिसमें हमारे दो हज़ार दो में, दो हज़ार एक में एक सप्लीमेंट, दो हज़ार दो में दूसरा सप्लीमेंट, दो हज़ार पाँच में तीसरा सप्लीमेंट। इसमें मोनोग्राफ हमारे ग्यारह सौ उनचास थे और ये तीन वॉल्यूम थे। फिफ्थ में हमारा दो हज़ार सात में आया था, सिक्स एडिशन दो हज़ार दस में आया, सेवन्थ एडिशन दो हज़ार चौदह में आया, एट्थ एडिशन हमारा दो हज़ार अठारह में आया। तो इनको अगर आप याद कर लोगे और आपके पास क्वेश्चन आता है तो इतना ही कंटेंट बहुत है। ये यहाँ पे लिख दोगे, ये कुछ बातें लिख दोगे डेफिनेशन वगैरह, और ये आपके लिए मेन है कि कब कौन सा एडिशन आया। तो टोटल हमारे एट्थ एडिशन है और क्या आया, तो ये दो नंबर में हमारे आ जाता है। तो यहाँ पर आपको लास्ट की लास्ट की इन्फॉर्मेशन नहीं, तो एटलीस्ट ये तो आपको याद रखना पड़ेगा कि टोटल हमारे एट्थ एडिशन है और पहले एडिशन में इतने में आया, लास्ट इतने एडिशन में आया। तो ये बातें आप यहाँ लिख सकते हो। तो अब हम सेकंड चीज़ के बारे में बात करें तो वो हमारी आएगी ब्रिटिश pharmacopoeia. तो आपको इतना ज़्यादा लेना इतना नहीं है, बस आपने पहला क्या है इंडियन pharmacopoeia अच्छे से पढ़ लिया आता है तो इसके बारे में लिख के आ जाओगे। ब्रिटिश के बारे में बात करें तो ये हमारी नेशनल pharmacopoeia है यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूके की नेशनल pharmacopoeia है। पहला एडिशन इसमें एटीन सिक्सटी फोर में आया था, उसके बाद ये इसमें फोर्टीन एडिशन अब तक आ चुके हैं, सबकी सन मैंने लिख दी है। इतना आप याद कर लोगे बहुत है, वैसे ये आप याद नहीं कर पाओगे, बहुत हो जाएगा, पहले से देख लेना थोड़ा बहुत। उसके बाद थर्ड हमारा USP यानी कि यूनाइटेड स्टेट pharmacopoeia है और ये हमारी यूनाइटेड स्टेट की नेशनल pharmacopoeia है और इसमें पहला हमारा आया था 1820 में और ये लगभग मतलब लॉन्च और होते जा रहे हैं, इसमें भी तीस बत्तीस के करीब आ चुके हैं एडिशन, तो उनको हमने नहीं लिखा, इतना हमारा मोर देन इनफ है। तो यही था हमारा पूरा pharmacopoeia के बारे में। तो अगर ये एग्जाम में आ जाता है आप बड़े आराम से इनके सारे लिख के आ सकते हो। तो बस यही था आज की इस वीडियो में और सारे के सारे हमारे टॉपिक Cover हो गए हैं और जो इंपॉर्टेंट है मैंने आपको बता दिए कि अगर history of pharmacy आता है तो पूरा आप इस तरह लिख के आ सकते हो। अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आता है, मतलब या तो आप प्रॉपर अच्छे से लिख कर आओ और आपको कुछ समझ नहीं आता तो ये वाला पार्ट आप बना के आ जाना, ये शॉर्ट में चल पड़ेगा। उसके बाद pharmacy as a career वाला पार्ट है तो वो मैंने आपको बता दिया कि चार पाँच चीज़ें आप ओपन कर सकते हो, ये पाँच पॉइंट आप याद कर लेना, अलग से लिख लिख के इसको आप देख लेना। उसके बाद हमारा लास्ट इसमें pharmacopoeia के बारे में हमने देखा तो उसमें भी इतना ज़्यादा नहीं है, आप इंडियन pharmacopoeia को थोड़े से अच्छे से पढ़ लेना, मैंने यहाँ पे लिख दिया है, कुछ बातें आप पहले से भी पता थी। तो यही था पूरा आज की इस वीडियो में। अब आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताओ, बाकी कैसा लग रहा है सारा कुछ अच्छा लग रहा है पढ़ने में कि नहीं कमेंट करके बताओ, तो आगे भी हम इस तरह बनाते रहेंगे। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। तब तक friend thank you, take care and आप सभी लोग अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।